आप सभी को Exam Nano यूट्यूब चैनल में फिर से हार्दिक स्वागत है। झारखंड शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर के एक नया नोटिस जो है JSSC की ओर से जारी किया गया और इस नोटिस में आपका क्लास सिक्स टू एट के बारे में कुछ जानकारियाँ दी गई और ये इंपॉर्टेंट जानकारी है आपका। अगर आप सिक्स टू एट के लिए अप्लाई किए हैं तो ये नोटिस आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कंप्लीट वीडियो में बने रहिएगा। एग्जाम कब होगा, तैयारी कैसे करना, हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे। इससे पहले एक नोटिस आपका रिलीज किया था JSSC, जिसमें बताया गया था कि पेपर फोर में क्या करना, आपका सब्जेक्ट का प्रेफरेंस आपको चूज करना था। क्योंकि आप देखेंगे अगर अपना सिलेबस को, तो जो आपका पेपर फोर है, पेपर फोर में आपको सब्जेक्ट प्रेफरेंस भरना था अकॉर्डिंग टू आप जो भी टीचर बनना चाहते हैं। जैसे कि अगर आप गणित और विज्ञान शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप इन पांच सब्जेक्ट में से आपको तीन सब्जेक्ट चूज करना था। मैथ एंड साइंस वालों के लिए क्या क्या सब्जेक्ट था? गणित था, भौतिकी था, रसायन शास्त्र, वनस्पति विज्ञान और प्राणी विज्ञान। उसी प्रकार से अगर आप सामाजिक विज्ञान शिक्षक बनना चाहते हैं तो वहां पर टोटल आपको सात सब्जेक्ट है। सात सब्जेक्ट में से सिर्फ और सिर्फ तीन सब्जेक्ट आपको क्या करना था, आपको चूज करना था, जिसमें हर एक सब्जेक्ट से आपको सिक्सटी सिक्सटी मार्क्स का क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। ये एक मिनिमम है कि सिक्सटी क्वेश्चन एक सब्जेक्ट से आपको देखने को मिल सकता है। टोटल 180 क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और टोटल टाइम आपको तीन घंटा का दिया जाएगा। और जो भी सब्जेक्ट आप चूज करेंगे उसमें आपका हर एक विषय में आपको 33% परसेंटेज मार्क्स लाना आपको जरूरी है। यानी मान लेते हैं कि आप इतिहास, भूगोल और राजनीति विज्ञान चूज करते हैं तो हर एक सब्जेक्ट से आपको 33% परसेंटेज मार्क्स भी आपको गेन करना होगा, तो ही जाके आपका सभी विषय के प्राप्तांक के आधार पर आपका मेधा सूची तैयार किया जाएगा। मान लेते हैं कि आप भूगोल में 100 परसेंटेज ला दे रहे हैं बट इतिहास में आपका 33 परसेंटेज नहीं आता है, तो आपका जो है बाकी विषयों का मार्क्स को जोड़ा नहीं जाएगा और मेरिट में आपका नाम नहीं आएगा। तो ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि हर एक विषय में आपको 33 परसेंटेज लाना एकदम कंपलसरी है। यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि उसी के बाद आपका प्राप्तांक को मेधा सूची के लिए तैयार किया जाएगा। तो ये जो आपका लिंक ओपन हुआ है, आज से ओपन हो चुका है और कब तक आप भर सकते हैं, 17 मई से 23 मई तक इस लिंक पर जा करके, यहाँ पर आपको लिंक दिख रहा होगा जो कि आपका डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया जाएगा। इस लिंक में जा करके आप अपना सब्जेक्ट प्रेफरेंस को चूज कर सकते हैं। बाकी ये नोटिस को टेलीग्राम चैनल में डाल दिया जाएगा और आपका क्लास सिक्स टू एट और वन टू फाइव दोनों के लिए ही टेस्ट सीरीज जो है Exam Nano एप्लीकेशन में चल रही है, उन सारे टेस्ट को आप लगा सकते हैं और अपना प्रेफरेंस परफॉर्मेंस को आप चेक कर सकते हैं। तो टेस्ट सीरीज के लिए आप Exam Nano एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसमें आपको पेपर फोर का एसएसटी का टेस्ट सीरीज आपको देखने को मिलेगा। अभी हम लोग मैथ एंड साइंस का नहीं ला पाए हैं बट एसएसटी का टेस्ट सीरीज आपको पेपर फोर में देखने को मिलेगा। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद ये सारी चीज़ें आपको पता चलती रहेगी। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन हम लोग डालते रहते हैं। इसके बाद भी अगर कोई भी आपको डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिएगा, आपके डाउट का जवाब दे दिया जाएगा। चलिए आज इतना ही, मिलते हैं शाम में आपका एक क्लास के साथ। Thank you.